बाजरे का चूरमा लड्डू हेल्दी वाला घर पे ही बनाइए। और जो ये आटा है मैंने दो कप लिया है, इसमें कच्चा दूध ही डालेंगे। दूध को उबाला नहीं है और दूध ठंडा है, गर्म भी नहीं है। जस्ट इसको जैसे रेगुलर डो बनाते हैं, गेहूँ का आटा बनाते हैं ना आप फुल्का बनाने के लिए, रोटी बनाने के लिए, बिल्कुल वैसे ही गूँथना है और एक बूंद भी पानी नहीं डालना है। बिना पानी के इसको सिर्फ दूध से ही गूँथेंगे इस आटे को, तो जो चूरमा लड्डू है ना बहुत टेस्टी और ज़्यादा हेल्दी वाला बनेगा, सॉफ्ट बनेगा। थोड़ा थोड़ा दूध डाल के ही इसका आटा गूँथिएगा, बहुत कम दूध में ही सॉफ्ट डो बन जाएगा, बहुत अच्छा बन जाएगा। बाजरे का आटा ज़्यादा स्टिकी भी नहीं होता है। जैसे ही रेडी हो जाए डो, बस इसको टेन मिनट्स के लिए रेस्ट पे रख दीजिए। टेन मिनट्स के बाद फिर से इसको दूध से ही गूँथना है और अच्छे से गूँथना है। इसको ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है, आटा बहुत अच्छे से रेडी हो जाता है, एकदम सॉफ्ट डो बन जाएगा। देखिए अभी डो रेडी है, तो बनाएंगे इसकी रोटियां। तो तवा गरम है, तवा गरम हो जाए तो इसको मीडियम हीट पे रख लीजिए और थोड़ा बड़ा डो बॉल लीजिए। और इसकी रोटी बहुत पतली नहीं बनानी है, ना ही बहुत मोटी, मीडियम साइज़ की बेलेंगे। अभी तवा गरम हो चुका है और मैंने इसको मीडियम हीट पे रख लिया है और सेकेंगे। ऐसे सेकने से ये बहुत अच्छे से सिक जाएगा अंदर से भी और बहुत क्रिस्पी बनेगा। दोनों साइड आपको घी लगाना है, अच्छे से घी लगाना है। वैसे भी बाजरे की रोटी घी ज़्यादा सोखती है, तो इसको घी में ही बनाइएगा तो बहुत अच्छी बनेगी, टेस्टी बनेगी, स्वाद बहुत अच्छा आएगा, बहुत ही क्रिस्पी बनती है ये बाजरे की रोटी। बहुत ही बढ़िया खुशबू आ रही बाजरे की रोटी की। प्योर बाजरे के आटे से हम रोटी बना रहे हैं और वो भी दूध से आटा गूँथा हुआ, तो बहुत ही टेस्टी बनती है इसकी रोटी। देखिए कितने अच्छे से सिक गई है, कलर बहुत अच्छा आ गया है, बस ये तैयार है। ऐसे ही सारी बाजरे की रोटियां बनानी है। इस बाजरे की रोटी को आप गुड़ और घी के साथ खा सकते हैं या फिर किसी रसेदार सब्जी के साथ या फिर कोई चटपटी सूखी सब्जी उसके साथ भी खा सकते हैं, चटनी के साथ भी बहुत अच्छी लगती है। अभी हम इसको गुड़ और घी के साथ खा रहे हैं। गुड़ थोड़ा सा मेल्टेड था और मेल्टेड घी डाल दिया, उसके साथ खा रहे हैं और सब्जी के साथ भी खा रहे हैं, बहुत अच्छी लगती है। और बाजरे की रोटियां ठंडी हो चुकी थी तो मैंने सिर्फ दो रोटियों को ग्राइंड किया है।
स्लो ग्राइंडिंग करेंगे तो बिल्कुल ऐसा ही कोरस टेक्सचर आएगा, दरदरा, बहुत ही शानदार। कितना अच्छा दानेदार है। अब मैं इसमें पिघला हुआ गुड़ डाल रही हूँ। गुड़ आप स्वाद के अनुसार डाल लीजिए। मेरे पास जो गुड़ था वो बहुत हार्ड नहीं था, थोड़ा पिघला हुआ था तो हल्का सा गर्म किया तो अच्छे से पिघल गया। प्योर घी को भी पिघला लीजिएगा और दो से तीन चम्मच के करीब घी इतनी क्वांटिटी के लिए काफ़ी है। ऑलरेडी हमने घी में सेका है, दूध से आटा गूँथ के पकाया है तो बहुत सॉफ्ट है और थोड़ा सा गुड़ डाल लिया स्वाद के अनुसार। जस्ट इसकी मिक्सिंग अच्छे से कर लेनी है, बहुत जल्दी से मिक्स हो जाएगा ये और बहुत कम गुड़ और घी में अच्छे से बाइंड हो जाएगा। अभी देखिए मैंने मिक्स कर लिया, इसकी बाइंडिंग भी अच्छी हो रही है। तो अब आप जितना बड़ा लड्डू बनाना चाहते हैं बना लीजिए। अच्छा दबा दबा कर इसका लड्डू बनाइएगा, राउंड शेप में बनाइएगा और कुछ इस तरह से बनाइएगा तो एकदम स्मूथ लड्डू बनेगा, गोल लड्डू बनेगा।
मैंने थोड़ी ही क्वांटिटी से बनाया है तो बड़े लड्डू बना लिए। आप छोटे लड्डू बनाएँगे तो थोड़े ज़्यादा बन जाएँगे।
अब डेसिकेटेड कोकोनट इसके ऊपर कोट कर लीजिए, हल्के हल्के हाथों से घुमा के। जैसे ही बाजरे का चूरमा लड्डू बन जाए तुरंत आप इसको डेसिकेटेड कोकोनट से अच्छे से कोट कर लीजिए। और कोटिंग के लिए ज़्यादा डेसिकेटेड कोकोनट की ज़रूरत भी नहीं है, बहुत थोड़े से में ही ये हो जाएगा और दिखने में भी बहुत अच्छा लगेगा और टेस्ट भी बहुत अच्छा आएगा। तो लीजिए तैयार है बाजरे का चूरमा लड्डू। देखा ना आपने कितनी आसानी से बाजरे का चूरमा लड्डू बन गया। बहुत टेस्टी भी है और बहुत हेल्दी भी है।